हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब। मैं Priti मिश्रा आप सभी का स्वागत करती हूँ इस छोटे से प्यारे से चैनल P2 Education में। आज हम लोग Class 10 की जो चैप्टर 3 है किरणों का खेल, जो मैथिलीशरण गुप्त जी की एक पोएम है, जिसमें उन्होंने प्राकृतिक सुंदरता के बारे में बताया है। उन्होंने बताया है कि प्राकृतिक में मौजूद सभी चीज़ें, पेड़ पौधे, पहाड़, आकाश, नदी, सभी अपने कार्य किस प्रकार करती हैं, यह उन्होंने अपने पोएम में बतलाया है। तो चलिए बच्चों, हम पोएम देखते हैं। यहाँ कवि ने हमसे क्या कहा है। तो पोएम का पहला स्टेंजा क्या है, चलिए देखते हैं। चारु चंद की चंचल किरणें खेल रही हैं जल थल में, स्वच्छ चांदनी बिछी हुई है अवनी और अंबर के तल में। ठीक है, यहाँ कवि ने क्या कहा है, चारु चंद की चंचल किरणें, चारु मतलब सुंदर, चंद्र मतलब चंद्रमा की चंचल किरणें खेल रही हैं कहाँ, जल थल में। स्वच्छ चांदनी बिछी हुई है मतलब स्वच्छ मतलब साफ, चांदनी मतलब रोशनी जो है, चंद्रमा की जो रोशनी है वह कहाँ बिछी हुई है, अवनी और अंबर तल में। अवनी मतलब धरती और अंबर मतलब आकाश। तो यहाँ पहला स्टेंजा में कवि क्या कहते हैं, जो सुंदर चंद्रमा की चंचल किरणें हैं खेल रही हैं जल थल में, जो सूर्य की रोशनी है, सॉरी जो चंद्रमा की जो रोशनी है वो कहाँ दिखाई दे रही हैं, जल में, जल पर दिखाई दे रही हैं। ठीक है, और उसकी जो साफ रोशनी है, उसकी जो निर्मल रोशनी है वह पूरी आकाश में फैली हुई है और वह धरती पे भी दिख रही है। ठीक है, पुलक प्रकट करती है धरती हरी तृणों की नौकों से, मानो झूम रहे हैं तरु भी मध्य पवन के झोंकों से। पुलक प्रकट करती है धरती मतलब जो धरती है अपनी खुशी प्रकट करती है। यहाँ पुलक का अर्थ क्या है, खुशी। जो धरती है वो अपनी खुशी किस प्रकार प्रकट करती है, हरी तृणों की नोकों से, मतलब हरे हरे घासों से, तृणों मतलब घासों से। ठीक है, मानो झूम रहे हैं तरु भी, तरु मतलब पेड़, मानो झूम रहे हैं पेड़ भी मध्य पवन की झोंकों से, मतलब हवा की झोंकों से जो ये पेड़ हैं, पौधे हैं, वो भी क्या हो रहे हैं, झूमते हुए दिखाई दे रहे हैं। ठीक है, नेक्स्ट स्टेंजा है, क्या ही स्वच्छ चांदनी है यह, क्या ही निस्तम निशा, मतलब निशा मतलब क्या, रात, और निस्तम मतलब शांत, स्वच्छ मतलब साफ, चांदनी तो रोशनी। ठीक है, तो यहाँ कवि कहते हैं कि क्या ही साफ रोशनी है, इतनी रात की जो, रात में जो सन्नाटा हुआ, मतलब चारों तरफ क्या है, रात में सूर्य, सॉरी चाँद, रात में क्या है, जो चंद्रमा की रोशनी है वह पूरे आकाश में क्या है, फैली हुई है और एकदम शांत है। रात की जो रोशनी है एकदम आकाश में शांत, मतलब चारों तरफ सन्नाटा है, पूरा शांत लग रहा है। ठीक है, तो उसमें क्या हो रहा है, जो हवा है, गधवा मतलब हवा, स्वच्छंद मतलब आज़ादी मतलब स्वतंत्रता से, और सुमंद मतलब धीमी गति से, और उसी में जो हवा है वो क्या कर रही है, धीमी गति से आज़ादी से बह रही है। निरानंद है कौन दिशा, मतलब ऐसा कोई भी दिशा नहीं है जिसमें आनंद ना हो, चारों दिशा में क्या हो रही है, आनंद बिखेर रही है, चारों दिशा आनंद से भर चुका है। ठीक है, तो कभी यहाँ क्या कहते हैं, जो रात की रोशनी है वो एकदम क्या है, शांत है। ठीक है, एकदम शांत स्वभाव से भरी पूरी है और धीमी गति के साथ आज़ादी से जो वह हवा बह रही है वो क्या कर रही है, चारों दिशा को पूरा आनंद से भर दी है। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ, अब नहीं बंद नहीं अब भी चलते हैं नियति न, नटी के कार्यकलाप पर कितने एकांत भाव से कितने शांत चुपचाप। यहाँ कवि क्या कहते हैं, बंद नहीं अब भी, किसे कहते हैं, प्रकृति को। कवि कहते हैं कि जो ये प्रकृति का कार्य है वह अब भी बंद नहीं हुआ है, चल ही रहा है। नियति नटी के कार्यकलाप, नियति नटी किसको कहा गया है, प्राकृतिक रूपी नर्तकी को। ठीक है, प्राकृतिक रूपी जो नर्तकी है वो क्या कर रही है, अपना कार्य बंद नहीं की है, वो अपना कार्य शांत स्वभाव से करते जा रही है। ठीक है, पर कितने एकांत भाव से कितने शांत चुपचाप, मतलब एकांत भाव से मतलब एकदम अकेले चुपचाप शांति से अपना क्या कर रही है, काम कर रही है प्रकृति। हाँ, नेक्स्ट है, हे बिखेर बिखेरती देती वसुंधरा मोती सबके सोने पर, रवि बटोर लेता उनको सदा सवेरे होने पर। तो यहाँ कवि क्या कहते हैं, हे बिखेर देती वसुंधरा, वसुंधरा यहाँ किसको कहा गया है, यहाँ धरती को वसुंधरा कहा गया है। ठीक है, कभी कहते हैं कि जैसे जब रात होती है तो जो चंद्रमा और तारे हैं वो अपनी रोशनी से हमारे पृथ्वी को सरोवर कर देती है, मतलब बहुत ही सुंदर बना देती है। ठीक है, चारों तरफ क्या होते हैं, चंद्रमा की रोशनी बिखर जाती है और उनकी रोशनी मोती के समान हमारी पृथ्वी को बिखेर, पूरी मोती के समान हमारी पूरी पृथ्वी पर क्या होती है, बिखर जाती है। और जब ठीक उसी प्रकार जब सुबह होती है, जब सूर्योदय होता है तो वह क्या करती है, सभी मोती को बिखेर मतलब बटोर लेती है। ठीक है, क्या करती है, समेट लेती है। और जैसे ठीक रवि, रवि मतलब सूर्य, जैसे सूर्य उदय होता है तो वो क्या करता है, सभी मोतियों को बटोर लेता है। ठीक है, नेक्स्ट है, और विराम दयनीय अपनी संध्या को दे जाता है, शून्य शाम तनु जिससे उसका नया रूप छलकता है। और तो यहाँ लास्ट स्टेंजा में कवि ने क्या कहा है, और विराम दयनीय अपनी, मतलब यहाँ कवि ने संध्या के समय को विराम दयनीय कहा है। कवि ने कहा है कि जैसे जब संध्या के समय होता है तब विराम दयनीय हो जाता है। मतलब कि जैसे संध्या का वक्त आता है तो सब लोग क्या करते हैं, संध्या के समय अपने अपने घर आ जाते हैं। पशु पक्षी हुए, मनुष्य हुए, सब संध्या के वक्त क्या करते हैं, अपने घर को विराम करने के लिए अपने घर को आते हैं। इसीलिए कवि ने संध्या के वक्त को विराम दयनीय कहा है, ठीक है। जैसे संध्या होता है कि सब अपने अपने घर को लौट आते हैं और ठीक शून्य श्याम तनु जिससे उसका नया रूप झलकता है। मतलब कि जैसे जैसे संध्या का रूप जैसे जैसे और मतलब समय पार होता जाता है, संध्या का रूप किसमें बदल जाता है, रात में बदल जाता है और गहरी रात होने लगती है और वह एक नया रूप झलकता है। मतलब वह संध्या के वक्त से क्या होता है, रात का समय हो जाता है। और रात के समय जैसे आने पर चंद्रमा अपनी सूर रोशनी से सबको क्या करती है, पूरे आकाश में अपने तारे से रोशनी से पूरी पृथ्वी को अपनी रोशनी से मतलब अपनी रोशनी क्या करती है, बिखेर देती है। तो यहाँ कवि क्या कहते हैं, जो तो यहाँ पूरे पोएम में कवि ने क्या बतलाया है, कवि ने यही कहा है कि जो पृथ्वी है इसमें जो प्रकृति अपना है कार्य क्या करती है, निरंतर करते रहती है, बिना थके बिना रुके वो क्या करती है, अपना कार्य करते रहती है। ना ही वो किसी की सहायता लेती है और ना ही किसी की अपना कार्य कभी रोकती है। वो क्या करती है, निरंतर भाव से अपना कार्य करती है, शांत भाव से अपना कार्य करती है और ना कभी रुकती है और ना कभी थकती है, ठीक है। तो इसी के साथ ये पोएम यहीं समाप्त हुआ। उम्मीद करती हूँ आप सबको पोएम अच्छी लगी होगी। थैंक यू, जय हिंद।